जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel study platform में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग घटना चक्र के भारत की भूगोल की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए परिवहन से संबंधित प्रश्नों को देखने वाले हैं। इस वीडियो में मैंने दोस्तों परिवहन से रिलेटेड अब तक जितने भी सवाल विभिन्न स्टेट पीसीएस तथा आईएएस प्री में पूछे गए हैं दोस्तों, उनको मैंने कवर किया है। तो जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। साथ ही साथ वीडियो पसंद आए दोस्तों तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करें और वीडियो को पूरा पूरा देखा करें दोस्तों, वीडियो को स्किप कर कर ना देखें। तो चलिए दोस्तों आज के फर्स्ट क्वेश्चन के साथ इस डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम लोग दोस्तों सड़क परिवहन से रिलेटेड प्रश्नों को देखेंगे। तो दोस्तों फर्स्ट सवाल है कि भारत में देश के कुल यातायात में सड़क यातायात का भाग है तो कितना प्रतिशत है दोस्तों? तो आपको ध्यान में रखना है कि भारत में देश के कुल यातायात में सड़क यातायात का जो भाग है दोस्तों वह है अस्सी परसेंट। राइट आंसर हो जाएगा बी। अब इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख लेते हैं दोस्तों। तो इकतीस मार्च 2017 तक भारत में लगभग अंठावन दशमलव नौ आठ लाख किलोमीटर सड़क नेटवर्क है, जो विश्व में दूसरा सबसे बड़ा सड़क नेटवर्क है। परिवहन के क्षेत्र में सड़कों का स्थान अग्रणी है। प्रश्नकाल में पैंसठ परसेंट माल यातायात का तथा अस्सी परसेंट यात्री यातायात का परिवहन सड़कों द्वारा होता था। राष्ट्रीय परिवहन विकास नीति समिति की रिपोर्ट के अनुसार परिवहन क्षेत्र का लगभग उनसठ प्रतिशत जो है दोस्तों माल या यातायात का तथा नब्बे प्रतिशत यात्री यातायात का परिवहन जो होता है दोस्तों सड़कों द्वारा होता है। नेक्स्ट है दोस्तों, भारत में कुल कितने राष्ट्रीय राजमार्ग हैं और इनकी कुल लंबाई तकरीबन कितनी है दोस्तों? तो याद रखना है दोस्तों राष्ट्रीय राजमार्ग की संख्या कितना है, चौंसठ है दोस्तों। अब तो बढ़ भी गया होगा क्योंकि यह जो प्रश्न है दोस्तों दो हज़ार एक का है। और इनकी कुल लंबाई तकरीबन कितनी है दोस्तों? तो चालीस हजार किलोमीटर है। तो दोस्तों प्रश्न काल के संदर्भ में वर्ष दो हज़ार एक में राष्ट्रीय राजमार्गों की संख्या चौंसठ और लंबाई कितना था दोस्तों तकरीबन तो चालीस हजार किलोमीटर था। इकतीस मार्च दो हज़ार उन्नीस की स्थिति के अनुसार भारत में कुल जो है दोस्तों कितना राष्ट्रीय राजमार्ग है तो पाँच सौ निन्यानवे राष्ट्रीय राजमार्ग है दोस्तों, तथा इनकी कुल अनुमानित जो लंबाई है कितना है दोस्तों तो एक लाख बत्तीस हजार पाँच सौ किलोमीटर है। सड़क परिवहन और राज्य मार्ग मंत्रालय के वार्षिक रिपोर्ट दो हज़ार इक्कीस बाईस के अनुसार देश में राष्ट्रीय राजमार्ग की कुल संख्या आ, कुल लंबाई कितना है दोस्तों तो एक लाख चालीस हजार नौ सौ पंचानवे किलोमीटर है। तो ये महत्वपूर्ण फैक्ट है दोस्तों, लेटेस्ट डाटा है दोस्तों जिसे आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है दोस्तों, भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो याद रखना है दोस्तों भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच सेवन है दोस्तों। राइट आंसर हो जाएगा इसका डी।
तो दोस्तों प्रश्न काल में भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या सात था। यह राष्ट्रीय राजमार्ग जो है दोस्तों कहाँ कहाँ से, तो उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक और तमिलनाडु राज्यों से होकर गुजरता था। 5 मार्च 2010 को जारी अधिसूचना के तहत राष्ट्रीय राजमार्गों को नया क्रम प्रदान किया गया है। इस नए क्रम के तहत भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या जो है दोस्तों कौन सा है, तो N S N S twenty seven E W है। पोरबंदर जो कि गुजरात में स्थित है दोस्तों, पोरबंदर से सिलचर असम तक यह राजमार्ग कितना किलोमीटर लंबा है, तो चार हजार एक सौ बारह दशमलव छह दो किलोमीटर लंबा है दोस्तों। यह राजमार्ग जो है दोस्तों असम, बिहार, गुजरात, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश एवं पश्चिम बंगाल राज्यों से गुजरता है दोस्तों। तो याद रखना कि भारत का वर्तमान में सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है, तो N S twenty seven E W है दोस्तों। नेक्स्ट है राष्ट्रीय मार्ग जो है दोस्तों क्रम चार निम्नलिखित से होकर गुजरता है, तो याद रखना है दोस्तों एन एच फोर किससे होकर गुजरता है, तो यह गुजरता है दोस्तों उत्तर प्रदेश से। राइट आंसर हो जाएगा इसका डी। तो दोस्तों दिए गए विकल्पों में प्रश्न काल में राष्ट्रीय राजमार्गों की सर्वाधिक लंबाई उत्तर प्रदेश में थी। National highway authority of India के वेबसाइट पर 31 मार्च 2019 की स्थिति के आधार पर दिए गए आंकड़ों के तहत राष्ट्रीय राजमार्गों की सर्वाधिक लंबाई जो है दोस्तों कहां पर है, तो महाराष्ट्र में कितना है, तो सत्रह हजार सात सौ सत्तावन किलोमीटर है। इस सूची में उत्तर प्रदेश जो है दोस्तों देश में दूसरे नंबर पर है। कितना है दोस्तों यहाँ पर राष्ट्रीय राजमार्ग की लंबाई, तो ग्यारह हजार सात सौ सैंतीस किलोमीटर। राजस्थान जो है दोस्तों तीसरे नंबर पे तथा मध्य प्रदेश जो है दोस्तों चौथे नंबर पे और कर्नाटक जो है दोस्तों पांचवें नंबर पे है। तो इंपॉर्टेंट फैक्ट से दोस्तों याद रखेंगे। नेक्स्ट दोस्तों भारत के निम्न राज्यों में से किसके प्रांतीय राजमार्गों की सकल लंबाई सबसे अधिक है, तो कौन सा है दोस्तों, तो वह है महाराष्ट्र। राइट आंसर हो जाएगा डी। दूसरे नंबर पर कौन है दोस्तों, तो दूसरे नंबर पर है उत्तर प्रदेश। तो यह स्थिति दिखाया गया है दोस्तों। अब यहाँ पर दिया गया दोस्तों कि नवीनतम रिपोर्ट में प्रांतीय राजमार्ग मार्ग की लंबाई के संदर्भ में शीर्ष स्थान महाराष्ट्र के बाद किसका गया है दोस्तों, तो कर्नाटक का, गुजरात का, राजस्थान एवं आंध्र प्रदेश का आता है दोस्तों। तो याद रखना है, इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये। नेक्स्ट है दोस्तों भारत में किस राज्य में प्रदेश राजमार्ग की लंबाई सर्वाधिक है, तो कौन सा है दोस्तों, तो वह महाराष्ट्र। उसके बाद किसका है दोस्तों, तो कर्नाटक का। नेक्स्ट सवाल है दोस्तों <clears throat> राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना से संबंधित निम्न कथनों में से कौन सा सही है, सही उत्तर का चयन कीजिए, नीचे दिए गए कूट से कीजिए। तो याद रखना है दोस्तों यह नई दिल्ली, मुंबई एवं कोलकाता को जोड़ता है, गलत है दोस्तों। इसकी कुल लंबाई जो है 5846 किलोमीटर है, सही बात है दोस्तों। उत्तर दक्षिण गलियारा श्रीनगर कन्याकुमारी को जोड़ता है, यह गलत है दोस्तों। पूर्व पश्चिम गलियारा सिलचर को द्वारका से जोड़ता है, यह बात बिल्कुल सही है दोस्तों। तो इसमें जो केवल कथन दो और जो तीन दिए है, सॉरी कथन दो और तीन सही है दोस्तों। इसकी कुल लंबाई जो है 5846 किलोमीटर है और उत्तर दक्षिण गलियारा श्रीनगर कन्याकुमारी को जोड़ता है, यह भी सही है। जबकि पूर्व पश्चिम जो गलियारा दोस्तों सिलचर को द्वारिका से जोड़ता है, यह कथन जो है दोस्तों गलत है। इसका राइट आंसर हो जाएगा दो और तीन ही केवल सही है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बी।
तो राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजना के प्रथम चरण के अंतर्गत स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और चेन्नई को जोड़ती है दोस्तों, याद रखना है, जिसकी कुल लंबाई कितना है दोस्तों? तो 5846 किलोमीटर है। उत्तर पश्चिम गलियारा जो है दोस्तों श्रीनगर से कन्याकुमारी को जोड़ता है। पूर्व पश्चिम जो गलियारा है दोस्तों सिलचर से पोरबंदर को जोड़ता है, न कि द्वारका, द्वारका को, याद रखना है दोस्तों। तो इस प्रकार कथन दो और तीन ही सही है। नेक्स्ट दोस्तों, स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना का संबंध किसके विकास से है? तो याद रखना है दोस्तों राजमार्ग के विकास से संबंधित है स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना। इंपॉर्टेंट है दोस्तों, याद रखेंगे, कई बार पूछा जा चुका है दोस्तों, तो इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। तो भारत की स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना जोड़ती है तो यह जोड़ती है दोस्तों दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता को। राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट दोस्तों, स्वर्णिम चतुर्भुज क्या है? देखिए दोस्तों सिक्सटी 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 टू जो bpsc हुआ था 2016 में, उसमें भी सवाल पूछा गया है। तो यह किससे संबंधित है दोस्तों? तो याद रखना राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना है, है स्वर्णिम चतुर्भुज। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, दोस्तों आ, मेरी स्पीड आज कुछ ज़्यादा है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन है दोस्तों इसमें, इसलिए मैं जो है दोस्तों इसको जल्दी जल्दी करा रहा हूं आपको। नेक्स्ट है दोस्तों, प्रधानमंत्री भारत जोड़ो परियोजना संबंधित है, तो यह संबंधित है दोस्तों राजमार्गों के विकास से। तो दोस्तों प्रधानमंत्री भारत जोड़ो जो परियोजना भारत सरकार की एक महत्वाकांक्षी परियोजना है जो कि राजमार्गों के विकास से संबंधित है। इस परियोजना के तहत गलियारे के माध्यम से पर्यटन स्थलों और आर्थिक दृष्टि से महत्वपूर्ण स्थलों को बीओटी यानी बिल्ड ऑपरेट एंड ट्रांसफर के आधार पर चार लेन सड़क से जोड़ा जाना है दोस्तों। नेक्स्ट दोस्तों, प्रस्तावित पूर्व पश्चिम एवं उत्तर पश्चिम एक्सप्रेस राजमार्ग एक दूसरे को काटते हैं, तो यह कहां पर काटते हैं दोस्तों? तो यह काटता है दोस्तों एक दूसरे को झांसी में। तो दोस्तों पूर्व पश्चिम गलियारा सिलचर और पोरबंदर से तथा उत्तर पश्चिम गलियारा जो है दोस्तों श्रीनगर को कन्याकुमारी से जोड़ता है। ये एक दूसरे को झांसी में काटता है दोस्तों, इसलिए झांसी को दोनों दिशाओं का केंद्र बिंदु माना जाता है। इंपॉर्टेंट फैक्ट से दोस्तों याद रखेंगे। नेक्स्ट है दोस्तों, स्वर्णिम चतुर्भुज का पूर्वी पश्चिमी गलियारा निम्नलिखित में से किन केंद्रों को जोड़ती है? तो याद रखना है दोस्तों किन केंद्रों को जोड़ती है, तो सिलचर एवं पोरबंदर को जोड़ती है दोस्तों स्वर्णिम चतुर्भुज का पूर्व पश्चिम गलियारा। तो राइट आंसर हो जाएगा सिलचर एवं पोरबंदर ए। नेक्स्ट दोस्तों, उत्तर प्रदेश व पूर्व पश्चिम कॉरिडोर सुपर हाईवे का मिलन कस्बा है, तो यह है दोस्तों झांसी में। राइट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट है दोस्तों, दो राष्ट्रीय राजमार्ग कन्याकुमारी श्रीनगर राजमार्ग एवं पोरबंदर सिलचर राजमार्ग जो राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजना के अंतर्गत निर्मित हो रहे हैं एक दूसरे से मिलती हैं, तो यह मिलती हैं दोस्तों झांसी में। कई बार सवाल पूछ चुका है दोस्तों, तो याद रखेंगे ये इंपॉर्टेंट सवाल बनता है आपके लिए। आगामी जो एग्जाम होंगे दोस्तों इस क्वेश्चन को ध्यान में रखेंगे आप लोग कई बार, क्योंकि यह सवाल पूछ चुका है दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों, उत्तर पश्चिम गलियारा यानी नॉर्थ साउथ कॉरिडोर पर स्थित निम्नलिखित नगरों को उत्तर से दक्षिण के क्रम में व्यवस्थित करते हुए सही उत्तर का चयन कीजिए दिए गए कूट से। तो याद रखना दोस्तों सही उत्तर का चयन क्या हो जाएगा, तो सबसे पहले आएगा दोस्तों आगरा, उसके बाद आएगा ग्वालियर, उसके बाद आएगा दोस्तों नागपुर और लास्ट में कौन आएगा दोस्तों, तो कृष्णागिरी। राइट आंसर हो जाएगा इसका ए।
तो दोस्तों ध्यान रखना कि प्रश्नानुसार दिए गए नगरों का उत्तर दक्षिण गलियारे पर स्थित उत्तर से दक्षिण की ओर क्रमशः आगरा, ग्वालियर मध्य प्रदेश में आएगा दोस्तों स्थित है, नागपुर जो है महाराष्ट्र में और कृष्णागिरी जो है कहाँ पर है दोस्तों? तो तमिलनाडु में स्थित है। नेक्स्ट है दोस्तों, निम्न में से कौन उत्तर दक्षिण गलियारे पर स्थित है? तो कौन सा है दोस्तों? तो आगरा जो है दोस्तों उत्तर दक्षिण गलियारे पर स्थित है। इंपॉर्टेंट सवाल है दोस्तों, ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट है दोस्तों, निम्नलिखित नगर युग्मों में से कौन सा एक हाल ही में छह पथ एक्सप्रेस मार्ग द्वारा संबंध किया गया है? तो वह कौन सा है दोस्तों? तो मुंबई तथा जो पुणे जो है नगर है दोस्तों वह हाल ही में छह पथ एक्सप्रेस मार्ग द्वारा संबद्ध किया गया। राइट आंसर हो जाएगा सी। तो दोस्तों ये आपको ध्यान में रखना है कि मुंबई मुंबई पुणे द्रुतगामी महामार्ग का पहला छह पथ गामी एक्सप्रेस मार्ग है। यह मुंबई के कलामबोली से होकर पुणे के निकट देहू रोड तक पंचानवे किलोमीटर लंबा सफर तय करता है दोस्तों। नेक्स्ट दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा नगर राष्ट्रीय राजमार्ग थ्री से जुड़ा राष्ट्रीय राजमार्ग थ्री से नहीं जुड़ा हुआ है? तो याद रखना दोस्तों, भोपाल जो है दोस्तों राष्ट्रीय राजमार्ग थ्री से नहीं जुड़ा हुआ है, जबकि ग्वालियर, आगरा और धुले जो है दोस्तों राष्ट्रीय राजमार्ग थ्री से जुड़े हुए हैं। तो प्रश्न काल में राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या तीन मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल से होकर नहीं गुजरती थी। राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या का आ, आ, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या तीन का मार्ग निम्न प्रकार है दोस्तों, आगरा, ग्वालियर, शिवपुरी, इंदौर, धुले, नासिक, थाने और मुंबई। एन एच थ्री मार्ग अटारी को मनाली से जोड़ता है। यह अटारी, अमृतसर, जालंधर, होशियारपुर, नादौन, हमीरपुर, टोनी देवी, अमला, अंबा सॉरी अंबा देवी, मंडी, कुल्लू एवं मनाली से होकर गुजरता है दोस्तों। नेक्स्ट दोस्तों, प्रधानमंत्री की ग्राम सड़क योजना है तो यह किससे संबंधित है दोस्तों? तो याद रखना प्रधानमंत्री जो ग्राम सड़क योजना है दोस्तों उन गांवों में सामुदायिक जीवन के विकास हेतु जो सड़क से भली भांति संबंध नहीं है दोस्तों उससे संबंधित है। राइट आंसर हो जाएगा डी। तो दोस्तों एक हजार से अधिक जनसंख्या वाले सभी ग्रामों को प्रत्येक मौसम के लिए अनुकूल अच्छी सड़क सड़कों से जोड़ने के लिए प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना 25 दिसंबर 2000 को प्रारंभ की गई थी दोस्तों। नेक्स्ट, निम्न भारतीय राज्यों को उनके प्रति 100 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में उसकी भूतल मार्गों की लंबाई के अवरोही क्रम से में सही क्रम क्या है, अनुक्रम क्या है दोस्तों? तो याद रखना है सही अनुक्रम क्या है, तो सबसे पहले आएगा दोस्तों पंजाब, उसके बाद आएगा तमिलनाडु, उसके बाद आएगा दोस्तों महाराष्ट्र और लास्ट में कौन आ जाएगा? हरियाणा। राइट आंसर हो जाएगा डी। तो दोस्तों सड़क सांख्यिकी 2017-18 के अनुसार जो प्रति 1000 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र भूतल मार्ग सबसे ज्यादा किसमें था दोस्तों? पंजाब में, उसके बाद महाराष्ट्र में, तमिलनाडु में और देन किसमें था दोस्तों? तो हरियाणा में। नेक्स्ट, भारतीय परिवहन प्रणालियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारतीय रेलवे प्रणाली विश्व में सबसे बड़ी है।
फिर है दोस्तों <clears throat> तो राष्ट्रीय राजमार्ग जो है दोस्तों संपूर्ण सड़क परिवहन आवश्यकता के 45% की पूर्ति करते हैं, तो यह बात बिल्कुल सही है। फिर राज्यों में केरल की भूतल मार्ग सघनता उच्चतम है, नहीं दोस्तों इसकी नहीं, किसकी है दोस्तों, तो पंजाब की है। फिर है दोस्तों राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या 7 देश का सबसे बड़ा राजमार्ग है दोस्तों, यह बात बिल्कुल सही है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी। तो दोस्तों प्रश्न काल में भारत का राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या 7 देश का सबसे बड़ा राजमार्ग था, जिसकी लंबाई कितनी थी दोस्तों, तो 2369 किलोमीटर है, जो वाराणसी को जबलपुर, नागपुर, हैदराबाद, बंगलुरु होता बंगलुरु होता हुआ कन्याकुमारी से जोड़ता था। राष्ट्रीय राजमार्ग संपूर्ण सड़क नेटवर्क का लगभग 2% ही है, किंतु यह उसकी आवश्यकता का 40 से 45% की पूर्ति करते हैं। इस प्रकार कथन 2 और 4 सही है। प्रश्नकाल के दौरान राज्यों में गोवा की भूतल मार्ग सघनता, सॉरी दोस्तों मैंने पंजाब बोला था, गोवा की जो भूतल मार्ग सघनता सर्वाधिक है। सड़क सांख्यिकी 2017-18 के अनुसार राज्यों में उत्तराखंड की भूतल मार्ग सघनता सर्वाधिक है। वर्तमान में संशोधित राष्ट्रीय राजमार्ग 27 EW भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है दोस्तों। नेक्स्ट है अमृतसर से दिल्ली होकर कोलकाता तक के राष्ट्रीय राजमार्ग की संख्या है तो कितनी है दोस्तों, तो 2 है। राइट आंसर हो जाएगा बी। तो विकल्प में दिए गए 4 राष्ट्रीय राजमार्ग यानी 1, 2, 4, 8 <clears throat> में से कोई भी राजमार्ग दिल्ली से अमृतसर से दिल्ली होकर कोलकाता तक नहीं जाता है। दिए गए 4 राजमार्ग राजमार्गों का आ, मार्ग निम्नवत है दोस्तों। राष्ट्रीय राजमार्ग किसको किसको जोड़ता है, तो याद रखना दिल्ली, अंबाला, जालंधर, अमृतसर, इंडो पाक बॉर्डर। नेक्स्ट है दोस्तों राष्ट्रीय राजमार्ग 2 है तो दिल्ली, मथुरा, आगरा, कानपुर, प्रयागराज, वाराणसी, मोहनिया, बड़, बड़ही, पलसित, वैधमती, बारह कोलकाता। राष्ट्रीय राजमार्ग 4 है दोस्तों थाने, पुणे, बेलगांव, हुबली, बंगलुरु, रानीपेट, चेन्नई। राष्ट्रीय राजमार्ग 8 है दोस्तों दिल्ली, जयपुर, अजमेर, उदयपुर, अहमदाबाद, बड़ौदा, मुंबई। अतः निकटतम सही विकल्प कौन सा है दोस्तों, बी। नया एन एच वन उड़ी को लेह से याद रखना है दोस्तों। एन एच टू जो है दोस्तों डिब्रूगढ़ को तुईपंग से, एन एच फोर जो है दोस्तों अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह में चिड़िया टापू को माया बंदर पोर्ट ब्लेयर से, और एन एच एट जो है दोस्तों करीमगंज जो कि असम में स्थित है दोस्तों उसको सबरम यानी त्रिपुरा से जोड़ता है। सभी के सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है, ध्यान रखेंगे दोस्तों। नेक्स्ट है भारत का 40% सड़क परिवहन होता है तो राष्ट्रीय राजमार्ग से दोस्तों। राइट आंसर हो जाएगा ए। तो दोस्तों 31 मार्च 2017 तक राष्ट्रीय राजमार्ग की कुल लंबाई जो थी कितनी थी दोस्तों, तो एक लाख चौदह हजार एक सौ अंठावन किलोमीटर है, जो देश के कुल सड़क की लंबाई का मात्र 1.94% है। किंतु संपूर्ण देश के सड़क परिवहन का लगभग 40% यातायात जो है दोस्तों राष्ट्रीय राजमार्ग द्वारा ही संपन्न होता है। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के वार्षिक रिपोर्ट 2021-22 के अनुसार देश में राष्ट्रीय राजमार्ग की कुल लंबाई जो है दोस्तों एक लाख चालीस हजार नौ सौ पंचानवे किलोमीटर है। नेक्स्ट दोस्तों निम्नलिखित राष्ट्रीय राजमार्गों में से किसकी मध्य प्रदेश में लंबाई सर्वाधिक है, तो कौन सा है दोस्तों, तो वह है एन एच थ्री जो कि आगरा, ग्वालियर और देवास को जोड़ती है दोस्तों, उसकी लंबाई जो है मध्य प्रदेश में सर्वाधिक है।
तो पुरानी संख्या के आधार पर मध्य प्रदेश में राष्ट्रीय राजमार्ग थ्री दिए गए विकल्पों में सर्वाधिक यानी कितना लंबा है दोस्तों? तो 712 किलोमीटर है। इसकी कुल लंबाई कितना है दोस्तों? तो ग्यारह सौ इकसठ किलोमीटर है। नेक्स्ट दोस्तों, निम्नलिखित राष्ट्र मार्गों में से किसकी सबसे अधिक लंबाई है? तो कौन सा है दोस्तों? तो कोलकाता हजीरा का जो है दोस्तों राजमार्ग की लंबा राष्ट्रमार्ग की जो लंबाई है दोस्तों सर्वाधिक है। राइट आंसर हो जाएगा सी। यहाँ पर दिया गया हो कि कोलकाता हजीरा का जो महामार्ग संख्या है सिक्स, उसकी लंबाई है उन उन्नीस सौ उनचास। नेक्स्ट दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो दोस्तों याद रखना हल्दिया जो है दोस्तों हल्दिया और इलाहाबाद को जोड़ता है राष्ट्रीय राजमार्ग। फिर है नासिक पुणे को दोस्त जोड़ता है दोस्तों, सॉरी हल्दिया और इलाहाबाद को जोड़ता है दोस्तों राष्ट्रीय जलमार्ग सही है। एन एच वन जो है दोस्तों नेशनल वाटरवे जो होता है यानी राष्ट्रीय जलमार्ग जो है दोस्तों एक जो है हल्दिया को इलाहाबाद से जोड़ता है। फिर नासिक पुणे को जोड़ता है दोस्तों राष्ट्रीय राजमार्ग फिफ्टी, दुर्गापुर कोलकाता को जोड़ता है दोस्तों एक्सप्रेसवे राजमार्ग। लेकिन यहाँ पर दिया गया दोस्तों हैदराबाद दक्षिण मध्य रेलवे का मुख्यालय, यह बात गलत है दोस्तों। तो दोस्तों याद रखना है कि हल्दिया से प्रयागराज तक राष्ट्रीय राजमार्ग वन विस्तारित है। नासिक और पुणे के बीच राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या 50 अवस्थित है। ज्ञातव्य है कि राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या 50 और तीन को वर्तमान में एन एच सिक्सटी के नाम से जाना जाता है। दुर्गापुर कोलकाता एक्सप्रेसवे राजमार्ग संख्या दो से जुड़े हुए पुराना एन एच टू अब नए N H nineteen G Q एवं N H forty four N S में समाहित है। दक्षिण मध्य रेलवे का जो मुख्यालय है दोस्तों हैदराबाद में नहीं बल्कि सिकंदराबाद में अवस्थित है। नेक्स्ट है दोस्तों, निम्नलिखित राज्यों को उनके राष्ट्रीय राजमार्ग की लंबाई के आधार पर अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो सबसे पहला कौन सा आ जाएगा दोस्तों? तो सबसे पहला आ जाएगा दोस्तों अरुणाचल प्रदेश में सबसे ज्यादा, उसके बाद नागालैंड में, उसके बाद मिजोरम में और लास्ट में किसमें आ जाएगा दोस्तों? तो सिक्किम में। राइट आंसर हो जाएगा बी। तो 31 मार्च 2019 तक की स्थिति के अनुसार प्रश्नगत राज्यों तथा उनके राष्ट्रीय राजमार्गों के लंबाई का क्रम वर्तमान में निम्नानुसार है दोस्तों। अरुणाचल प्रदेश में कितना है? तो दो हजार पाँच सौ सैंतीस, नागालैंड में दोस्तों पंद्रह सौ अड़तालीस, मिजोरम में चौदह सौ तेईस और सिक्किम में कितना है दोस्तों? तो चार सौ तिरसठ, यानी सबसे कम सिक्किम में है दोस्तों। नेक्स्ट दोस्तों, जवाहर सुरंग कहाँ से गुजरती है? तो याद रखना है दोस्तों जवाहर जो सुरंग है बनिहाल दर्रे से गुजरती है। मोस्ट वीवीआई सवाल है दोस्तों, कई बार ये सवाल पूछा जा चुका है तो याद रखेंगे। तो जवाहर सुरंग जो है दोस्तों केंद्र शासित प्रदेश जम्मू एवं कश्मीर में पीर पंजाल श्रेणी के बनिहाल दर्रे में से होकर गुजरती है दोस्तों, याद रखना है। यदि आप कोहिमा से कोट्टम की यात्रा सड़क मार्ग से करते हैं तो आपका आपको जो है दोस्तों मूल स्थान और गंतव्य स्थान को मिलाकर भारत के अंदर कम से कम कितने राज्यों से होकर गुजरना पड़ेगा। तो कितने राज्यों से होकर गुजरना पड़ेगा दोस्तों? तो सात राज्यों से होकर गुजरना पड़ेगा। तो यहाँ पर दिया गया दोस्तों कैसे गुजरना है आपको। तो अगर आप कोहिमा से कोट्टम जाते हैं दोस्तों, नागालैंड से कोट्टम जाते हैं तो तक यदि सबसे छोटी सड़क मार्ग का अनुसरण किया जाए तो वह मार्ग होगा दोस्तों नागालैंड, उसके बाद असम, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु एवं केरल राज्यों से होकर गुजरेगा। अतः कोहिमा से कोट्टम तक की सड़क यात्रा करने पर कम से कम सात राज्यों से होकर अवश्य गुजरना पड़ेगा दोस्तों। नेक्स्ट दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग मध्य प्रदेश राज्य में नहीं गुजरता है? तो स्टार लगा हुआ है दोस्तों। तो 5 मार्च 2010 को भारत सरकार के सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय द्वारा जारी अधिसूचना के आधार पर पुराने राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या को परिवर्तित कर नई राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या जारी की गई है। ठीक है दोस्तों, इस नवीन सूची के अनुसार राष्ट्रीय राजमार्ग एवं संबंधित राज्यों की सूची इस प्रकार है दोस्तों। एन एच थ्री जो है दोस्तों पंजाब, हिमाचल प्रदेश, जम्मू और कश्मीर को जोड़ता है। एन एच सेवन जो है दोस्तों हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, पंजाब और उत्तराखंड को जोड़ता है दोस्तों, याद रखना है। नेक्स्ट है दोस्तों एन एच एट असम और त्रिपुरा को, एन एच ट्वेल्व है दोस्तों पश्चिम बंगाल को। उपर्युक्त अतः उपर्युक्त में से कोई भी राष्ट्रीय राजमार्ग मध्य प्रदेश राज्य से नहीं गुजरता है। यदि प्रश्न पुराने राष्ट्रीय राजमार्ग क्रम संख्या पर आधारित होता तो राष्ट्रीय राजमार्ग जो होता दोस्तों एट सही होता, परंतु प्रश्न में अस्पष्टता का अभाव है, चूंकि प्रश्न 2020 में पूछा गया है तथा नवीन राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या प्रभावी हो गई, इसलिए यह प्रश्न त्रुटिपूर्ण प्रतीत होता है। नेक्स्ट है दोस्तों, इंदौर से जयपुर को जोड़ने वाले राष्ट्रीय राजमार्ग का संशोधित नंबर क्या है दोस्तों? तो वह है 52। तो दोस्तों इंदौर से जयपुर को जोड़ने वाले राष्ट्रीय राजमार्ग का संशोधित नंबर 52 है। यह राष्ट्रीय राजमार्गों की पुरानी संख्या अनुसार एन एच थ्री का भाग था दोस्तों। नेक्स्ट दोस्तों, भारत के किस राज्य में सड़कों का घनत्व सर्वाधिक है? तो कौन सा है दोस्तों सड़कों का घनत्व सर्वाधिक है? केरल राज्य में। राइट राइट आंसर हो जाएगा बी। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स क्या है दोस्तों? तो परिवहन मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार 31 मार्च जो 2018 तक की स्थिति तक प्रति 1000 वर्ग किलोमीटर सड़क घनत्व इस प्रकार है। सबसे ज्यादा कहाँ पर है दोस्तों? आ, सबसे ज्यादा अभी हरियाणा में दोस्तों ग्यारह सौ इकतीस। सबसे ज्यादा की अगर बात करें दोस्तों तो कहाँ पर है? तो केरल में दोस्तों छियासठ सौ सत्रह दशमलव जीरो तीन, यानी सबसे ज्यादा नंबर वन पर कौन है दोस्तों? तो इसमें केरल है। अब हम लोग दोस्तों रेल परिवहन से संबंधित प्रश्नों को देखेंगे। तो फर्स्ट सवाल है दोस्तों रेल परिवहन से हमारा, भारत में सबसे पहले रेल मार्ग तैयार हुआ था, तो यह तैयार हुआ था दोस्तों लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में, सभी को मालूम होगा, बंबई से थाने तक चलाया गया था अठारह सौ तिरपन ईस्वी में। तो भारत में लॉर्ड डलहौजी के कार्यकाल में सर्वप्रथम रेल मार्ग जो है दोस्तों अठारह सौ तिरपन ईस्वी में बनकर तैयार हुआ, जिस पर 16 अप्रैल उन्नीस सौ, सॉरी, अठारह सौ तिरपन को मुंबई, तत्कालीन बंबई से थाने के बीच पहली ट्रेन चलाई गई थी दोस्तों। नेक्स्ट है, भारत की पहली रेलवे लाइन किन स्थानों के बीच बनी थी दोस्तों? सभी को मालूम होगा, मुंबई थाने के बीच अठारह सौ तिरपन ईस्वी में चलाई गई थी।
नेक्स्ट है दोस्तों, भारत में प्रथम बार रेल कब चली? तो अठारह सौ तिरपन ईस्वी में लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में। नेक्स्ट दोस्तों, बड़ी लाइन की दो पटरियों के बीच की दूरी होती है, तो यह होती है दोस्तों साढ़े पांच फीट। राइट आंसर हो जाएगा बी। तो दोस्तों ध्यान रखना है कि रेल मार्गों की जो चौड़ाई है की दृष्टि से तीन भागों में विभक्त किया जाता है। कौन कौन सा दोस्तों? तो मीटर गेज है। दोनों पटरियों के जो पटरियों के जो मध्य की दूरी होती है दोस्तों इसमें एक मीटर होती है। चौड़ाई या बड़ी लाइन जो होता है दोस्तों दोनों पटरियों के मध्य कितना होता है? तो याद रखेंगे 1.676 मीटर या सोलह सौ छिहत्तर एम एम होता है, यानी मिलीमीटर होता है, या साढ़े पाँच फीट की दूरी होती है। छोटी लाइन में दो पटरियों के मध्य की दूरी कितनी होती है दोस्तों? तो याद रखेंगे छह सौ बासठ एम एम या छह सौ दस एम एम की दूरी होती है दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों, गोरखपुर से मुंबई की रेल यात्रा का न्यूनतम दूरी वाला मार्ग कौन सा है? तो वह है दोस्तों इलाहाबाद से होकर। तो भारत के रेल मार्ग मानचित्र अवलोकन से स्पष्ट है कि प्रयागराज जो है दोस्तों होकर गोरखपुर से मुंबई का मार्ग जो है दोस्तों न्यूनतम दूरी का होगा। नेक्स्ट है दोस्तों, भारत के रेल मंत्रालय की बुलेट ट्रेन चलाने की योजना है मध्य जो है दोस्तों मुंबई और अहमदाबाद के बीच। तो याद रखना है दोस्तों, रेल मंत्रालय के द्वारा बुलेट ट्रेन चलाया जाए कहाँ से कहाँ तक? तो मुंबई से अहमदाबाद के बीच। राइट आंसर हो जाएगा ये। तो दोस्तों भारत के प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने दिसंबर 2004 में मुंबई अहमदाबाद के बीच बुलेट ट्रेन चलाने की योजना को अनुमोदित किया था। नेक्स्ट दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही नहीं है? तो याद रखना दोस्तों, दक्षिण पूर्वी पूर्व का जो मुख्यालय है दोस्तों जोन का, वह भुवनेश्वर में स्थित नहीं है। उत्तर पूर्व का उत्तर पूर्व रेलवे का मुख्यालय गोरखपुर में, पूर्वी रेलवे का मुख्यालय जो है दोस्तों कोलकाता में, दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे का जो मुख्यालय है दोस्तों बिलासपुर में। लेकिन जो है दोस्तों दक्षिण पूर्व रेलवे का जो मुख्यालय है दोस्तों वो कहाँ पर स्थित है? तो याद रखना है यह स्थित है दोस्तों कोलकाता में, जबकि भुवनेश्वर में पूर्वी तटीय रेलवे का मुख्यालय है। नेक्स्ट है दोस्तों, दक्षिण पूर्वी रेलवे का मुख्यालय है तो यह है दोस्तों कोलकाता में स्थित दक्षिण पूर्वी रेलवे का मुख्यालय। नेक्स्ट है दोस्तों, भारतीय रेल से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। उत्तर पश्चिम रेलवे का मुख्यालय जो है दोस्तों कहाँ पर है? जोधपुर में। फिर है दोस्तों, इन रेल पास एक इच्छा अनुसार यात्रा टिकट विशेषतः स्वतंत्रता सेनानी तथा भारत का किसी खेल में प्रतिनिधित्व करने वाले खिलाड़ियों के लिए उपलब्ध है। फिर है दोस्तों, फेरी क्वीन जो है दोस्तों विश्व के सबसे पुराने चालू इंजन को प्रयोग करने वाली गाड़ी है तथा भारतीय रेलवे इसके द्वारा वन्य जीवन तथा विरासत स्थलों की यात्रा आयोजित करती है। राइट आंसर कौन सा होगा दोस्तों? राइट आंसर है इसका केवल बी।
तो दोस्तों यहाँ पर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है कि उत्तर पश्चिमी रेलवे का मुख्यालय जयपुर में, याद रखेंगे, न कि जोधपुर में। इंटर पा, इंड रेल पास जो है दोस्तों विशिष्टता विदेशी पर्यटकों, अप्रवासी भारतीयों, विदेशी पर्यटकों की भारतीय पत्नियों एवं पतियों एवं उन सभी के गाइडों के लिए अनुमन्य एज you like it नामक यात्रा टिकट है। इसके द्वारा ये व्यक्ति एक निश्चित अवधि में भारत में कहीं भी रेल यात्रा कर सकते हैं। इस प्रकार कथन एक और दो कथन जो है सत्य है, कथन तीन सत्य है क्योंकि फेरी क्वीन विश्व की सबसे पुरानी इंजनों का प्रयोग करने वाली गाड़ी है। इस इंजन का निर्माण जो है 1855 में हुआ था और यह वर्ष 1908 तक चालू रहा। इसे पुनः वर्ष उन्नीस सौ संतानवे में भारतीय रेलवे ने चलाया, अतः विकल्प भी सही है। नेक्स्ट दोस्तों, रेलवे का जोन मुख्यालय हाजीपुर स्थित है। तो यह हाजीपुर कहाँ पर है दोस्तों, सभी को मालूम होगा, बिहार में स्थित है। तो वर्तमान में भारतीय रेलवे को सत्रह जोन में बांटा गया है दोस्तों। इसमें एक मात्र पूर्व मध्य रेलवे का मुख्यालय बिहार के हाजीपुर में है। हाजीपुर मुख्यालय ने एक अक्टूबर 2002 से सुचारू रूप से कार्य करना प्रारंभ किया दोस्तों, याद रखेंगे। फरवरी 2019 में अठानवे जोन के रूप में दक्षिणी तटीय रेलवे विशाखापत्तनम के गठन की घोषणा की गई है दोस्तों, याद रखना ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं। फिर है दोस्तों आ, हमारा उत्तर मध्य रेलवे जोन का मुख्यालय कहाँ पर है दोस्तों, तो यह है दोस्तों इलाहाबाद में। फिर मानचित्र से रिलेटेड सवाल है दोस्तों, उसे मैं स्किप कर रहा हूँ। फिर यद्यपि रेलवे रेलवे भारत में सबसे अधिक व्यापक परिवहन साधन है, परंतु स्वतंत्रता के बाद की अधिकांश अवधि में सड़क परिवहन को सर्वाधिक प्रोत्साहन मिला है। इसके निम्नलिखित में से कौन से कारण है, तो कौन सा कारण है दोस्तों, इसका राइट आंसर क्या है, इसका राइट आंसर है दोस्तों बी, यानी वन टू फोर। इसका कारण दिया गया है दोस्तों क्यों, तो रेलवे परिवहन परिचालन में सस्ता है पर उसकी संबंध पूंजी लागत बहुत अधिक है। फिर दोस्तों मानव बस्तियों का भौगोलिक विस्तार इतना अधिक है कि केवल रेलवे से ही परिवहन की सारी आवश्यकताओं की पूर्ति की आशा करना वास्तविक नहीं है। ये दो तो सही है दोस्तों। चौथा है कि रेलवे का स्वरूप अविभाज्य होने के कारण जनता के लिए प्रायः इसका लाभ उठाना उतना सुविधाजनक नहीं होता जितना निजी कारों और बासा बसों तथा दोपहिए वाहनों से लाभ उठाना होता है। तो ये भी बात बिल्कुल सही है। फिर सूची वन को सूची दो से मिलान करना, रेल कोच फैक्ट्री है दोस्तों, तो रेलवे कोच फैक्ट्री कहाँ पर बनता है दोस्तों, सभी को मालूम होगा, कपूरथला में बनता है दोस्तों। तो ए का तो ए का तो थ्री हो गया दोस्तों, रेल कोच फैक्ट्री कपूरथला। फिर है दोस्तों व्हील एंड एक्सल संयंत्र ये बनता है दोस्तों बंगलुरु में। डीजल लोकोमोटिव कहाँ दोस्तों, वाराणसी में। और इंटीग्रल कोच फैक्ट्री कहाँ पर है दोस्तों, तो पेरम्बूर में है दोस्तों। तो राइट आंसर हो जाएगा थ्री वन फोर टू, जो कि किस ऑप्शन में है दोस्तों, तो ऑप्शन डी में है।
नेक्स्ट दोस्तों, डीजल रेल इंजन बनाए जाते हैं, तो यह कहाँ पर बनाया जाता है दोस्तों? तो मडुआ डी में बनाया जाता है। तो चितरंजन लोकोमोटिव वर्क्स विद्युत इंजन बनाती है दोस्तों। डीजल लोकोमोटिव वर्क जो है दोस्तों वाराणसी के मडुआ डी में बनता है diesel engine. Tata engineering and company limited यानी जमशेदपुर भाप इंजन को बनाता है दोस्तों। और इंटीग्रल जो कोच फैक्ट्री है दोस्तों चेन्नई के पेराम्बुर में रेल कोच बनाता है दोस्तों। निम्नांकित राज्य समूहों में से कौन वह कौन सा है जहां यात्री रेल डिब्बों का बड़ी मात्रा में निर्माण होता है? तो कौन सा है दोस्तों? तो याद रखेंगे वह है दोस्तों कौन सा, तो वह है पंजाब और तमिलनाडु। राइट आंसर हो जाएगा इसका ए। तो दोस्तों यहां पर है कि प्रसंगत विकल्पों में पंजाब के कपूरथला एवं तमिलनाडु के पेराम्बुर में भारी मात्रा में यात्री रेल डिब्बों का निर्माण किया जाता है। नेक्स्ट दोस्तों, रेलवे स्टाफ कॉलेज कहाँ स्थित है? तो यह बड़ौदा में स्थित है दोस्तों रेलवे स्टाफ कॉलेज। तो साल की लकड़ी का उपयोग अधिकतर किस उद्योग में होता है दोस्तों? तो वह रेलवे का स्लीपर बनाया जाता है दोस्तों साल की लकड़ी से। तो साल या साखू की लकड़ी बहुत ही कठोर, भारी, मजबूत तथा भूरे रंग की होती है। इसकी प्रमुख विशेषता वजनी होने के कारण इसका प्रयोग अधिकांशतः रेलवे स्लीपर के निर्माण में होता है। मलाया में इस लकड़ी से जहाज बनाया जाता है दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों, तीसरी रेल कोच फैक्ट्री स्थापित की जा रही है, तो यह कहाँ पर स्थापित की जा रही है दोस्तों? तो यह स्थापित की जा रही है दोस्तों कहाँ पर? तो राय बरेली में तीसरी coach factory, railway coach factory. Right answer हो जाएगा बी। तो दोस्तों भारत में तीसरी रेल कोच फैक्ट्री रायबरेली में स्थापित की गई है। इसे मॉडर्न कोच फैक्ट्री के नाम से भी जाना जाता है। इसका निर्माण कार्य जो है दोस्तों 2009 में प्रारंभ हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किस रेल खंड पर प्रथम सीएनजी ट्रेन शुरू की गई थी? तो वह था दोस्तों रेवाती रोहतक खंड पर प्रथम सीएनजी ट्रेन शुरू की गई थी। कब? तो याद रखना है दोस्तों 2015 में। नेक्स्ट, निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा राज्य ऐसा पहला राज्य बना जहां पीपीपी मॉडल यानी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल पर रेल ट्रैक बनाया गया? तो वह कौन सा था? तो वह था दोस्तों गुजरात। तो दोस्तों 14 जुलाई 2015 को तत्कालीन रेल मंत्री सुरेश प्रभु ने नई दिल्ली में रिमोट कंट्रोल के जरिए गुजरात में गांधी धाम टूना टेकड़ा रेल लाइन की शुरुआत की। यह पीपीपी मॉडल पर आधारित भारत का पहला रेल ट्रैक है। इस रेल ट्रैक की कुल लंबाई जो है दोस्तों 17 किलोमीटर है, जो टूना बंदरगाह तथा टेकड़ा के ड्राई ड्राई बल्क टर्मिनल को अपनी सेवाएं प्रदान करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कोंकण रेलवे के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो दोस्तों याद रखना है कि यह कर्नाटक, गोवा, महाराष्ट्र और केरल राज्य से होकर गुजरता है कोंकण रेलवे, यह बात बिल्कुल गलत है दोस्तों। राइट आंसर हो जाएगा बी। तो दोस्तों कोंकण जो कोंकण जो रेलवे है दोस्तों महाराष्ट्र के रोहा स्टेशन से प्रारंभ होकर गोवा के मडगांव से गुजरते हुए कर्नाटक के मंगलुरु स्टेशन पर समाप्त हो जाता है। यह महाराष्ट्र, कर्नाटक और गो, गोवा को जोड़ता है। यह मार्ग केरल तक नहीं जाता है, किंतु केरल को एक लाभ यह अवश्य प्राप्त होता है कि महाराष्ट्र, कर्नाटक एवं गोवा से उसकी दूरी अत्यधिक कम हो गई है दोस्तों।
नेक्स्ट दोस्तों कोंकण रेलवे जोड़ता है दोस्तों, तो कोंकण रेलवे जोड़ता है रोहा से मंगलौर को। राइट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट दोस्तों कोंकण रेलवे से राज्यों के निम्नलिखित समुच्चयों में से कौन से एक को सर्वाधिक लाभ होता है दोस्तों? तो वह कौन सा है? तो गोवा, कर्नाटक, महाराष्ट्र और केरल। राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है दोस्तों कोंकण रेल मार्ग नहीं जोड़ता है, तो यह किसको नहीं जोड़ता है दोस्तों? तो बेलगाम को नहीं जोड़ता है। तो कोंकण रेल मार्ग बेलगाम को नहीं जोड़ता है, जबकि मडगांव, रत्नागिरी और उडुपी कोंकण रेल मार्ग से जुड़े हुए हैं दोस्तों। तो कोंकण रेल मार्ग से काफी ज्यादा सवाल आए हैं दोस्तों, तो इसे आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है दोस्तों निम्नलिखित किन दो रेलवे स्टेशनों को जोड़ने वाली रेल लाइन को यूनेस्को ने धरोहर के रूप में मान्यता दी है? तो वह कौन सा है दोस्तों? तो सिलीगुड़ी है दोस्तों और दार्जिलिंग है। राइट आंसर हो जाएगा ए। तो प्रश्न काल के अनुसार सिलीगुड़ी तथा दार्जिलिंग रेलवे स्टेशन जो है दोस्तों दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे के अंतर्गत आते हैं। इसे यूनेस्को ने वर्ष 1999 में धरोहर के रूप में मान्यता दी थी, जबकि अन्य विकल्प जो है दोस्तों गलत है। नेक्स्ट है भारत में निम्न राज्यों में से कौन रेल सेवा से वंचित है? तो वह है दोस्तों कौन सा? तो मेघालय। तो दोस्तों ध्यान रखना है आपको कि प्रश्न काल में मेघालय रेल सेवा से वंचित था। वर्तमान में त्रिपुरा और मिजोरम में रेल सेवाएं जो हैं दोस्तों पूर्ण रूप से प्रारंभ हो चुका है। फरवरी 2013 में तत्कालीन रेल मंत्री पवन कुमार बंसल ने अरुणाचल प्रदेश में प्रथम रेलवे लाइन कहां से कहां तक दोस्तों? तो हरमोटी से नहर लगुन तक 23 किलोमीटर का उद्घाटन किया था। 29 नवंबर 2014 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मेघालय के मेंदी पाथर से असम के गुवाहाटी तक के रेलवे मार्ग पर रेल संचालन का शुभारंभ किया। इस प्रकार अब सिक्किम को छोड़कर भारत के सभी राज्यों में रेल के नेटवर्क का विस्तार हो गया दोस्तों। तो याद रखना अभी कहां पर नहीं है दोस्तों? तो सिक्किम में। नेक्स्ट दोस्तों निम्नांकित नंबर की राजधानी ट्रेनों में से कौन सी एक अधिकतम दूरी तय करती है? तो कौन सा दोस्तों? तो वह है 12431 त्रिवेंद्रम सेंट्रल। तो काफी आ, तो दोस्तों त्रिवेंद्रम राजधानी यात्री ट्रेन अधिकतम दूरी तय करती है। यह लगभग जो है दोस्तों कौन सा है? तीन हजार एक सौ उनचास किलोमीटर दूरी तय करती है। यह तिरुवनंतपुरम सेंट्रल से हजरत निजामुद्दीन के बीच चलती है, जबकि डिब्रूगढ़ टाउन जो है दोस्तों दो हजार चार सौ उनसठ किलोमीटर, बेंगलो बेंगलोर राजधानी जो है दोस्तों दो हजार तीन सौ पैंसठ किलोमीटर तथा चेन्नई सेंट्रल जो है दोस्तों दो हजार एक सौ चौहत्तर किलोमीटर की दूरी तय करती है। भारत की सर्वाधिक तीव्र गति से चलने वाली ट्रेन का नाम है दोस्तों गतिमान एक्सप्रेस। नेक्स्ट निम्नलिखित रेल सुरंगों का लंबाई के अनुसार सही अवरोही क्रम क्या है दोस्तों? तो याद रखना है पीर पंजाल, कारबुद, नाथुवाड़ी और बरदेवादी। राइट आंसर हो जाएगा ए। तो दोस्तों भारत के रेल सुरंगों का लंबाई के अनुसार सही क्रम है पीर पंजाल रेल मार्ग सुरंग और कारबुद रेलवे सुरंग, नाथुबाड़ी रेलवे सुरंग और बरदेवादी रेल सुरंग तथा टिक रेल सुरंग दोस्तों। अब हम लोग दोस्तों नौ परिवहन से रिलेटेड प्रश्नों को देखेंगे।
नौ परिवहन से रिलेटेड हमारा फर्स्ट सवाल है दोस्तों, निम्न में से कौन सा तट कोची बंदरगाह से संबंधित है? तो याद रखना है दोस्तों मालाबार जो तट है दोस्तों कोची बंदरगाह से संबंधित है। राइट आंसर हो जाएगा ए। तो दोस्तों कोची बंदरगाह जो है दोस्तों केरल में स्थित है। मालाबार तट के सहारे एक सुंदर प्राकृतिक बंदरगाह है जिसे वर्ष भर इस्तेमाल किया जा सकता है। नेक्स्ट दोस्तों निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नौ परिवहन यानी नेविगेशन और मत्स्य ग्रहण यानी फिशिंग में ज्वार भाटा अत्यंत सहायक होता है। नेक्स्ट दोस्तों उच्च ज्वार भाटा बड़े जलयानों को बंदरगाह में सुरक्षित प्रवेश करने या निकलने के योग्य बना देता है। ज्वार भाटा बंदरगाहों में जो है दोस्तों सिल्टेशन यानी साधन रोकता है। कांडला तथा डायमंड हार्बर ज्वारीय बंदरगाह, तो यह भी सही है, यह भी सही है और यह भी सही है दोस्तों, यानी यहाँ जो चारों कथन दिए गए हैं दोस्तों बिल्कुल सही है। राइट आंसर हो जाएगा डी। तो दोस्तों ज्वार भाटा महासागरों की एक प्रमुख घटना है जिसका मानव तथा पर्यावरण के घटकों पर प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष प्रभाव पड़ता है। मत्स्य उद्योग जहाजों को अभीष्ट स्थानों पर पहुंचाने, विद्युत उत्पादन आदि में ज्वारीय तरंगों का उपयोग किया जा रहा है। कांडला तथा डायमंड हार्बर ज्वारीय बंदरगाह अतः प्रसंगत जो सभी कथन है दोस्तों बिल्कुल सही है। नेक्स्ट दोस्तों भारत में निम्न में से कौन, निम्न में से कहाँ सबसे बड़ा पोत प्रांगण है? तो सबसे बड़ा पोत प्रांगण कहाँ पर है दोस्तों? तो कोची में। इंपॉर्टेंट सवाल है दोस्तों, ध्यान में रखेंगे। तो पोत प्रांगण यानी शिपयार्ड वह स्थल है जहां जहाजों का निर्माण एवं मरम्मत होता है। इस दृष्टि से कोची जो है दोस्तों यानी कोचिन शिपयार्ड भारत का सबसे बड़ा पोत प्रांगण है। नेक्स्ट है भारत में निम्नलिखित में से कहाँ सबसे बड़ा पोत प्रांगण है? तो कहाँ पर है दोस्तों? तो कोची। राइट आंसर हो जाएगा उसका बी। <clears throat> फिर जो है दोस्तों मानचित्र से रिलेटेड सवाल है तो मैं इसे स्किप कर रहा हूं दोस्तों। नेक्स्ट है कांडला बंदरगाह स्थित है, तो कांडला बंदरगाह कहाँ पर स्थित है दोस्तों? तो यह कच्छ की खाड़ी में स्थित है दोस्तों कांडला बंदरगाह। राइट आंसर हो जाएगा इसका क्या दोस्तों? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी। तो दोस्तों कांडला बंदरगाह जो है कच्छ की खाड़ी के मुहाने में 90 किलोमीटर की दूरी पर गुजरात में अवस्थित है। यह एक प्राकृतिक बंदरगाह है, तो यह भी पॉइंट याद रखना है। नेक्स्ट दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो चेन्नई भारत का सबसे गहरा पतन है, यह बात बिल्कुल जो है दोस्तों गलत है। जबकि कोचिन प्राकृतिक बंदरगाह सही है दोस्तों। जवाहरलाल नेहरू पतन भारत का एकमात्र मशीनीकृत पतन है और कांडला जो है दोस्तों ज्वारीय बंदरगाह है। ध्यान रखना है दोस्तों इसमें क्या, तो भारत का सबसे गहरा जो पतन है दोस्तों वो कौन सा? विशाखापत्तनम है, वीवीआई है दोस्तों, याद रखेंगे। चेन्नई एक कृत्रिम पतन है जो भारत के सबसे पुराने पतनों में से एक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह भारत के पूर्वी तट का नहीं है? तो याद रखना है दोस्तों पूर्वी तट का नहीं है कांडला बंदरगाह, बल्कि पश्चिमी तट का है। और ये कैसा है दोस्तों? तो यह है ज्वारी है, याद रखेंगे। तो दोस्तों कांडला बंदरगाह कच्छ की खाड़ी के मुहाने से 90 किलोमीटर की दूरी पर गुजरात में भारत के पश्चिमी तट पर अवस्थित है। यह एक प्राकृतिक बंदरगाह है और साथ ही साथ ज्वारीय बंदरगाह है। नेक्स्ट दोस्तों भारत का विकास जिन बंदरगाहों का भार कम करने के लिए किया गया था वे हैं, वे कौन से हैं दोस्तों? तो कोलकाता और विशाखापत्तनम के बंदरगाह।
तो पारादीप बंदरगाह का विकास कोलकाता और विशाखापत्तनम बंदरगाह के भार को कम करने के उद्देश्य से उड़ीसा के तट के पास किया गया था। यहाँ से मुख्यतः जापान को लौह अयस्क का निर्यात किया जाता है दोस्तों, याद रखेंगे, ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है। नेक्स्ट है दोस्तों, भारत के निम्नलिखित बंदरगाहों में से कौन सा एक उड़ीसा तट पर अवस्थित है? तो कौन सा है दोस्तों? तो पारादीप है। राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है दोस्तों, भारत का सर्वाधिक गहराई वाला बंदरगाह कौन सा है दोस्तों? तो सर्वाधिक गहराई वाला बंदरगाह कौन सा है दोस्तों? तो पारादीप है। तो दिए गए विकल्पों में भारत का सर्वाधिक गहराई वाला बंदरगाह पारादीप है। उल्लेखनीय कि किसी बंदरगाह की न्यूनतम गहराई द्वारा ही यह निर्धारित किया जा सकता है कि उस बंदरगाह पर अधिकतम कितनी लंबाई के पोतों का संचालन संभव हो सकता है। नेक्स्ट है दोस्तों, मर्मू गोवा पतन स्थित है, तो यह स्थित है दोस्तों गोवा में। तो मर्मू गोवा जो पतन है दोस्तों जुआरी नदी के मुहाने पर गोवा राज्य में अवस्थित है। कौन कौन सा कथन सही है? तो याद रखना है दोस्तों, कांडला जो है दोस्तों गुजरात में अवस्थित है, यह सही है। राइट आंसर हो जाएगा सी। तो हल्दिया जो है दोस्तों पश्चिम बंगाल में, पारादीप जो है उड़ीसा में, कांडला गुजरात में और मर्मू गोवा कहाँ पर है दोस्तों? तो यह है गोवा में अवस्थित। फिर है दोस्तों नेक्स्ट सवाल हमारा, भारत के निम्नलिखित बंदरगाहों में से कौन सा एक आयात यानी इंपोर्ट कार्गो का उच्चतम टन भार संभालता है? तो वो कौन सा है दोस्तों? तो वह है कांडला। कहाँ पर है दोस्तों कांडला? तो गुजरात में है। तो कांडला भारत का प्रमुख बंदर प्रमुख आयातक बंदरगाह है। वर्ष 2014-15 में कांडला पतन ने सर्वाधिक आयात यानी इंपोर्ट कार्गो तथा निर्यात नौभार यानी एक्सपोर्ट कार्गो का वहन किया दोस्तों। नेक्स्ट सवाल है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत का प्राकृतिक बंदरगाह नहीं है? याद रखेंगे दोस्तों, चेन्नई जो बंदरगाह दोस्तों प्राकृतिक बंदरगाह नहीं है, जबकि कांडला, पारादीप और मुंबई जो है दोस्तों एक प्राकृतिक बंदरगाह है। तो इंपॉर्टेंट सवाल है दोस्तों, याद रखेंगे। तो चेन्नई भारत का दूसरा सबसे बड़ा बंदरगाह है, प्रथम कौन सा है दोस्तों? तो मुंबई है, मुंबई है तथा सबसे बड़ा कृत्रिम बंदरगाह है। यह एक खुला सागरीय बंदरगाह भी है। नेक्स्ट है दोस्तों, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन भारत के प्राकृतिक बंदरगाह नहीं है? तो याद रखना है दोस्तों, चेन्नई तो प्राकृतिक बंदरगाह नहीं है, तीन तो गलत हो गया। सॉरी, यहाँ पे पूछा जा रहा है दोस्तों कि कौन सा प्राकृतिक बंदरगाह है, तो याद रखना है तो कोची जो है दोस्तों और विशाखापत्तनम प्राकृतिक बंदरगाह, जबकि चेन्नई और तूतीकोरिन जो है दोस्तों प्राकृतिक बंदरगाह नहीं है। राइट आंसर हो जाएगा डी। तो विशाखापत्तनम एवं कोचिन जो है दोस्तों बंदरगाह प्राकृतिक बंदरगाह है, जबकि चेन्नई और तूतीकोरिन जो है दोस्तों कृत्रिम कृत्रिम बंदरगाह यानी आर्टिफिशियल है दोस्तों। नेक्स्ट सवाल है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन एक आंध्र प्रदेश का बंदरगाह नगर है? तो आंध्र प्रदेश का एक बंदरगाह नगर कौन सा है दोस्तों? तो काकीनाडा है। राइट आंसर हो जाएगा ए। तो दोस्तों ध्यान रखना कि काकीनाडा आंध्र प्रदेश का एक बंदरगाह नगर है। यह जो है दोस्तों एकरेज एवं डीप वाटर पोर्ट है। यह आंध्र प्रदेश का प्रमुख बंदरगाह है।
नेक्स्ट दोस्तों, पतन जहां एलएनजी टर्मिनल नहीं है तो वह कौन सा है दोस्तों? तो वह है कांडला। तो भारत के पांच तरल प्राकृतिक गैस टर्मिनल है, ये इस प्रकार है। दाहेज है दोस्तों गुजरात में, हजीरा है गुजरात में, कोची है दोस्तों केरल में, दाभोल है महाराष्ट्र में और एन्नोर है तमिलनाडु में। स्पष्ट है कि कांडला में एलएनजी टर्मिनल नहीं है। एलएनजी का फुल फॉर्म क्या है दोस्तों? तो लिक्विफाइड नेचुरल गैस। नेक्स्ट है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस स्थान पर तीन अर्ध चंद्राकार समुद्र तट मिलते हैं? तो वह कौन सा है दोस्तों? तो वह है कन्याकुमारी। इंपॉर्टेंट सवाल है दोस्तों, याद रखेंगे। तो दोस्तों कन्याकुमारी भारतीय प्रायद्वीप का दक्षिणतम बिंदु है। यहाँ तीन समुद्री जो है दोस्तों समुद्र यानी हिंद महासागर, बंगाल की खाड़ी और अरब सागर मिलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है, सेतु समुद्रम परियोजना में नौ परिवहन नहर की लंबाई कितनी है? तो यह है दोस्तों एक सौ सड़सठ किलोमीटर। राइट आंसर हो जाएगा बी। तो दोस्तों याद रखना है आपको कि सेतु सुंदरम परियोजना भारत एवं श्रीलंका के मध्य पाक जल डमरू मध्य और मन्नार की खाड़ी को जोड़ने का एक प्रस्ताव है। इसके अंतर्गत बंगाल की खाड़ी एवं मन, मन्नार की खाड़ी के बीच एक सौ सड़सठ किलोमीटर के समुद्री मार्गों मार्ग को पोतों के परिचालन योग्य बनाना है दोस्तों। नेक्स्ट है सेतु सुंदरम परियोजना जिन्हें जोड़ती है वे है तो वे हैं दोस्तों मन्नार की खाड़ी और पाक की खाड़ी को। राइट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट दोस्तों, भारत में बंदरगाह प्रमुख और अप्रमुख बंदरगाहों के रूप में वर्गीकृत किए गए निम्नलिखित में से कौन सा एक अप्रमुख बंदरगाह है? तो वह है दोस्तों दाहेज। राइट आंसर हो जाएगा बी। तो वर्तमान में भारत में 12 प्रमुख बंदरगाह हैं जो निम्न है: कोलकाता, पारादीप, विशाखापत्तनम, चेन्नई, तूतीकोरिन, कोचीन, न्यू मंगलुरु, मर्मो Mormugao, Mumbai, Jawaharlal Nehru port trust, Ennore और कांडला, जिसे दीन दयाल भी कहा जाता है दोस्तों, पोर्ट भी कहा जाता है। दाहेज पोर्ट जो है दोस्तों गुजरात के भरूच जिले में स्थित है, जो साफ मौसम में कार्य करने वाला एक छोटा सा पोर्ट है। सूची वन को सूची दो से मिलान करना है। कांडला कहाँ पर है दोस्तों? गुजरात है। नानहाथ सेवा कहाँ है? महाराष्ट्र में। पारादीप कहाँ पर है दोस्तों? उड़ीसा में। और तूतीकोरिन कहाँ है दोस्तों? तमिलनाडु में। राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो ए का हो जाएगा फोर, बी का हो जाएगा वन, सी का हो जाएगा दोस्तों टू और डी का हो जाएगा थ्री। इसका राइट आंसर हो जाएगा four one two three. Four one two three एक ही ऑप्शन में दोस्तों, राइट आंसर हो जाएगा सी। फिर दोस्तों सूची वन को सूची दो से मिलान करना है। समुद्री बंदरगाह और राज्य है तो एन्नौर है दोस्तों, फिर पारादीप है, पारादीप तो उड़ीसा में है, ठीक है दोस्तों। और तो ए का सी का दूसरा, सी का दूसरा एक ही में है दोस्तों, और वो ऑप्शन कौन सा ऑप्शन डी है। बाकी सबको भी देख लेते हैं दोस्तों। अच्छा, सी का दूसरा दो दो में है दोस्तों, याद रखना है। ए और डी दोनों में है, बाकी सबको भी देख लेते हैं। तो पारादीप तो कहाँ पर है दोस्तों? उड़ीसा में है। अलेपी जो बंदरगाह है दोस्तों वह केरल में है दोस्तों, याद रखेंगे। और एन्नोर जो है दोस्तों कहाँ पर है? तमिलनाडु में। और काकीनाडा कहाँ पर है दोस्तों? आंध्र प्रदेश में। राइट आंसर हो जाएगा इसका ए।
तो एलेप्पी है केरल में, एन्नौर है तमिलनाडु में, पारादीप है उड़ीसा में और काकीनाडा है दोस्तों आंध्र प्रदेश में। नेक्स्ट है दोस्तों, कृष्णापट्टनम बंदरगाह के संवर्धन से निम्न राज्यों में से सर्वाधिक लाभान्वित होगा, तो यह लाभ होगा दोस्तों सर्वाधिक होने वाला राज्य कौन सा है लाभान्वित, तो आंध्र प्रदेश है दोस्तों। राइट आंसर हो जाएगा ये। तो कृष्णापट्टनम बंदरगाह के संवर्धन से आंध्र प्रदेश सर्वाधिक लाभान्वित होगा। यह बंदरगाह जो है दोस्तों आंध्र प्रदेश राज्य में अवस्थित है। नेक्स्ट है दोस्तों, भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह है तो कौन सा है दोस्तों? तो जवाहरलाल नेहरू जो बंदरगाह है दोस्तों, जो कि मुंबई में स्थित है, वह भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह है। तो मुंबई पश्चिमी तट पर स्थित एक प्राकृतिक पोताश्रय और देश का दूसरा सबसे बड़ा पतन है। इस पतन ने देश के औद्योगिक विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। नेक्स्ट भारत का बृहत बृहत्तम प्राकृतिक बंदरगाह कौन सा है दोस्तों? तो वह है मुंबई। 66 bpsc में पूछा गया दोस्तों, भारत का तेरहवां तेरहवां प्रधान बंदरगाह किस राज्य में स्थापित किया जाने वाला है? तो यह स्थापित किया जाने वाला है दोस्तों मुंबई में। तो दोस्तों याद रखना कि भारत का जो तेरहवां प्रधान बंदरगाह है महाराष्ट्र राज्य में स्थापित किया जाने का निर्णय केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 5 फरवरी 2020 को लिया। यह बंदरगाह जो है दोस्तों महाराष्ट्र में दहानू के निकट जो है दोस्तों वधावन में स्थापित किया जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, गंगा नदी के निम्नलिखित में से किस भाग को राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया गया है? तो वह है दोस्तों इलाहाबाद से हल्दिया तक के मार्ग को। नेक्स्ट दोस्तों इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं। तो गंगा नदी के इलाहाबाद से हल्दिया तक के भाग को राष्ट्रीय जलमार्ग एक घोषित किया गया। इसकी स्थापना वर्ष 1986 में हुई थी। इसकी कुल लंबाई कितना है दोस्तों? तो 1620 किलोमीटर है। यह देश का सबसे लंबा आंतरिक जलमार्ग है दोस्तों। नेक्स्ट है, गंगा नदी के निम्नलिखित में से किस भाग को राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया गया? तो वह है दोस्तों कौन सा? तो प्रयागराज से हल्दिया, जिसे हम लोग क्या करते हैं दोस्तों, राष्ट्रीय <clears throat> नेशनल वाटर वे जो है दोस्तों वन के नाम से जानते हैं, यानी राष्ट्रीय जलमार्ग वन के नाम से। नेक्स्ट है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय जलमार्ग वन नंबर वन है? तो वह कौन सा है दोस्तों? तो याद रखना है गंगा भागीरथ हुगली नदी का जलमार्ग। राइट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट है दोस्तों, राष्ट्रीय जलमार्ग वन जोड़ता है तो इलाहाबाद से हल्दिया, इलाहाबाद से हल्दिया को जोड़ता है दोस्तों। राइट आंसर हो जाएगा सी। फिर दोस्तों, निम्नलिखित में से देश का सबसे लंबा आंतरिक जलमार्ग कौन सा है दोस्तों? तो इलाहाबाद से हल्दिया का एन डब्ल्यू जो है दोस्तों वन, वह जो है दोस्तों भारत का सबसे लंबा आंतरिक जलमार्ग है। नेक्स्ट दोस्तों, निम्नांकित में से कौन सा राष्ट्रीय जलमार्ग कोट्टापुरम तथा कोल्लम को जोड़ता है दोस्तों? तो वह है कौन सा दोस्तों? तो केरल तटीय नहर जलमार्ग जो है दोस्तों राष्ट्रीय जलमार्ग है जो कोट्टापुरम तथा कोल्लम को जोड़ता है। राइट आंसर हो जाएगा सी। तो केरल में स्थित पश्चिमी तट नहर जलमार्ग जो है दोस्तों कोट्टापुरम तथा कोल्लम को जोड़ता है। नेक्स्ट है राष्ट्रीय अंतर्देशीय नौवहन संस्थान अवस्थित है, तो यह अवस्थित है दोस्तों पटना में। तो राष्ट्रीय अंतर्देशीय नौवहन संस्था पटना में अवस्थित है। इसकी जो स्थापना दोस्तों फरवरी 2004 में की गई थी। नेक्स्ट है दोस्तों भारत का कोयले को संचालित करने वाला बारहवां प्रमुख पतन विकसित हो रहा है, तो यह हो रहा है दोस्तों चेन्नई के निकट। तो भारत का कोयले को संचालित करने वाला बारहवां प्रमुख पतन चेन्नई के निकट एन्नौर में बना है। एन्नौर देश का प्रथम निगमित बंदरगाह है दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा एक बंदरगाह कच्छ की खाड़ी पर अवस्थित है? तो कांडला जो बंदरगाह है दोस्तों कच्छ की खाड़ी पर स्थित है। तो भारत पाकिस्तान का विभाजन हो जाने तथा कराची बंदरगाह पाकिस्तान में चले जाने के कारण यहाँ बंदरगाह की जरूरत महसूस की जाने लगी। इसी क्रम में कांडला बंदरगाह का निर्माण वर्ष 1950 में किया गया। नेक्स्ट दोस्तों निम्नलिखित में से कौन गुजरात का बंदरगाह कस्बा नहीं है दोस्तों? तो याद रखना जामनगर जो है दोस्तों गुजरात का बंदरगाह कस्बा नहीं है। तो दोस्तों याद रखना कि ओखा पोरबंदर, अलंग, बेदी, भावनगर, दाहेज, जाफराबाद, मांडवी, मुंद्रा, नौलाई, सूरत और वेरावल गुजरात के मुख्य बंदरगाह कस्बे है, जबकि जामनगर गुजरात का बंदरगाह कस्बा नहीं है और इसकी अवस्थिति तट से क्या है दोस्तों? तो दूर है। नेक्स्ट दोस्तों निम्नलिखित में से कौन पोताश्रय नहीं है? तो याद रखना है दोस्तों बंगलुरु जो है पोताश्रय नहीं है। तो उपर्युक्त में से कांडला गुजरात में स्थित है, कोचिन केरल में स्थित है, मंगलोर जो है दोस्तों कर्नाटक में स्थित है, प्रसिद्ध पोताश्रय, जबकि बंगलुरु कर्नाटक स्थित एक स्थल आबद्ध नगर है, यहाँ कोई भी पोताश्रय नहीं है। नेक्स्ट दोस्तों भारत के निम्नलिखित बंदरगाहों में से कौन सा एक खुला सागरीय बंदरगाह है? सॉरी दोस्तों, तो याद रखना है दोस्तों खुला सागरीय बंदरगाह कौन सा है भारत का? तो वह है दोस्तों चेन्नई। राइट आंसर हो जाएगा सी। तो खुला सागरीय बंदरगाह उसे कहते हैं जहां जलीय पोत तट से दूर खुले सागर में ही लंगर डालते हैं। भारत में इस प्रकार का पतन चेन्नई है, जहां तट से दूर समानांतर जहाजी घाटों का निर्माण किया गया है दोस्तों। नेक्स्ट दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा बाह्य पतन का विशिष्ट उदाहरण है? तो हल्दिया जो है दोस्तों बाह्य पतन का विशिष्ट उदाहरण है। तो बाह्य पतन वह पतन है जो गहरे जलीय भाग में स्थित तथा मुख्य पतन का सहायक पतन होता है। हल्दिया बंदरगाह बाह्य पतन का विशिष्ट उदाहरण है। नेक्स्ट है दोस्तों शिपयार्ड और राज्य है, गार्डन रीच है, हिंदुस्तान शिपयार्ड है, मझगांव है और फिर है कोचिन शिपयार्ड। तो कोचिन शिपयार्ड कहाँ पर है दोस्तों? तो ये तो केरल में हो जाएगा दोस्तों। फिर यानी डी का तो हो जाएगा थ्री। फिर मझगांव है दोस्तों हिंदुस्तान शिपयार्ड, तो डी का तीसरा किसमें है पहले ये देख लेते हैं। तो डी का तीसरा दो दो में है दोस्तों और राइट आंसर इसका क्या है, बी दे रहा है, यानी देख लेते हैं दोस्तों इसका राइट आंसर। तो गार्डन जो शिपयार्ड है, गार्डन रीच जो शिपयार्ड है दोस्तों पश्चिम बंगाल में स्थित है। हिंदुस्तान शिपयार्ड जो है दोस्तों आंध्र प्रदेश में स्थित है। मझगांव डॉकयार्ड जो है दोस्तों वह महाराष्ट्र में स्थित है और कोचिन शिपयार्ड जो है दोस्तों वह केरल में स्थित है।
तो याद रखना है दोस्तों Garden Reach Ship Builders and Engineers Engineers Limited का डीजल इंजन संयंत्र अवस्थित है। तो यह कहाँ पर अवस्थित है दोस्तों? तो यह अवस्थित है रांची में। तो Garden Reach Ship Builders and engine Engineers Limited का डीजल इंजन संयंत्र रांची में अवस्थित है। नेक्स्ट दोस्तों, सार्वजनिक समिति कंपनी के स्वामित्व वाला भारत का सर्वप्रथम विमानपत्तन निम्नलिखित में से कौन सा है? तो वह है दोस्तों कोचिन विमानपत्तन। राइट आंसर हो जाएगा बी। तो सार्वजनिक निजी हिस्सेदारी स्वामित्व वाला भारत का सर्वप्रथम विमानपत्तन कोचिन विमानपत्तन है दोस्तों। नेक्स्ट दोस्तों, राजा सांसी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पर है? तो यह है दोस्तों अमृतसर में। तो राजा सांसी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, जिसे श्री गुरु अमरदास जी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा के नाम से भी जानते हैं, अमृतसर पंजाब में अवस्थित स्थित है दोस्तों। यह हवाई अड्डा अमृतसर अजनाला रोड पर राजा सांसी गांव के निकट स्थित है। नेक्स्ट दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन भारत के पश्चिमी तट पर स्थित नहीं है? तो याद रखना है दोस्तों, कारिकल जो है भारत के पश्चिमी तट पर स्थित नहीं है। तो दमन, जंजीरा और रत्नागिरी की अवस्थिति भारत के पश्चिमी तट पर है, जबकि कारिकल पुडुचेरी भारत के पूर्वी तट पर स्थित है। भारत का सबसे बड़ा जहाज तोड़ने का यार्ड गुजरात में किस स्थान पर स्थित है? तो याद रखना है दोस्तों, यह गुजरात में किस स्थान पर स्थित है? तो यह गुजरात में स्थित है दोस्तों कहाँ पर? तो यह स्थित है दोस्तों अलंग में। याद रखेंगे कि भारत का सबसे बड़ा जहाज तोड़ने का जो यार्ड है दोस्तों अलंग में अवस्थित है। अलंग गुजरात राज्य के भावनगर जिले में स्थित है, तो यह भी पॉइंट ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है दोस्तों, वर्तमान मुंबई बंदरगाह के दबाव को कम करने के लिए कौन से पतन का निर्माण किया गया है? तो किया गया दोस्तों, उसका नाम है नानवा सेवा। तो नानवा सेवा जो है दोस्तों पतन मुंबई बंदरगाह के दबाव को कम करने के लिए महाराष्ट्र में स्थापित किया गया है। नेक्स्ट दोस्तों, जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह किस राज्य में स्थित है? तो महाराष्ट्र राज्य में स्थित है दोस्तों। सिक्सटी सिक्स bpsc में पूछा गया। तो जवाहरलाल लाल नेहरू बंदरगाह नवी मुंबई महाराष्ट्र में, यह भारत का सबसे बड़ा कंटेनर हेल्ड क्या है दोस्तों? तो हैंडलिंग पोर्ट है। वर्तमान में JNPT पांच कंटेनर टर्मिनल का संचालन करती है। जवाहरलाल नेहरू जो पोर्ट है दोस्तों, container terminal, Nhava Sheva international container terminal, gateway terminal India private limited, Nhava Sheva international gateway terminal और नौ commission Bharat Mumbai container terminal private limited है दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों, हाल ही में हाल ही में निम्नलिखित राज्यों में से किसने एक लंबे नौ संचालन चैनल द्वारा समुद्र से जोड़े जाने के लिए कृत्रिम अंतर्देशीय बंदरगाह के निर्माण की संभावना का पता लगाया? तो वह है दोस्तों राजस्थान। तो दोस्तों भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण को राजस्थान सरकार से जालोर में एक कृत्रिम अंतर्देशीय बंदरगाह के विकास का प्रस्ताव प्राप्त हुआ। यह बंदरगाह कच्छ की खाड़ी के साथ एक चैनल का विकास कर अरब सागर से जोड़ने के लिए प्रस्तावित है। मौरी क्रीक से जालोर मौरी क्रीक से जालोर को जोड़ने के लिए यह नहर का निर्माण किया जाना प्रस्तावित है। नेक्स्ट दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा पोताश्रय नहीं है? तो बंगलुरु में जो है दोस्तों एक पोताश्रय नहीं है।
नेक्स्ट दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म जो है दोस्तों सही सुम्मिलित नहीं है? मारमा गोवा गुजरात गोवा में सही है। पारादीप जो है दोस्तों उड़ीसा में, मंगलोर जो है दोस्तों वो कर्नाटक में स्थित है। मुंद्रा जो है दोस्तों आंध्र प्रदेश में स्थित नहीं है। राइट आंसर हो जाएगा डी। मुंद्रा कहाँ पर स्थित है दोस्तों? तो यह गुजरात में अवस्थित है। नेक्स्ट दोस्तों, मध्य प्रदेश का कौन सा हवाई अड्डा क्रियाशील नहीं है? तो ये मध्य प्रदेश का सवाल है दोस्तों। तो पन्ना जो हवाई अड्डा है दोस्तों वह क्रियाशील नहीं है। नेक्स्ट दोस्तों, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस हवाई अड्डे को भारत के केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 24 जून 2020 को अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा का दर्जा स्वीकृत कर दिया? तो वह कौन सा है दोस्तों? तो कुशीनगर हवाई अड्डा। ये लेटेस्ट सवाल है दोस्तों, ध्यान में रखेंगे। और आज के डिस्कशन का हमारा लास्ट सवाल है दोस्तों, भारत में वायु परिवहन कब प्रारंभ हुआ था? तो याद रखना दोस्तों 1911 ईस्वी में जो है दोस्तों भारत में वायु वायु परिवहन स्टार्ट हुआ था दोस्तों। तो दोस्तों ये थी हमारी आज के डिस्कशन। इस डिस्कशन में बस आज इतना ही। यह डिस्कशन आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं दोस्तों। साथ ही साथ अगर ये वीडियो पसंद आई हो दोस्तों तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बने रहे हमारे यूट्यूब चैनल के साथ। Thank you.